हेलो दोस्तों, जैसे शादी करते वक्त सात कस्में खानी पड़ती है, तो Rectification of errors में गलतियों को सुधारते समय आपको आठ कस्में खानी पड़ेगी अपने आप से। अब ये आठ कस्में क्या है, लाइन से देखते जाइए। सबसे पहले पूरे रेक्टिफिकेशन के टॉपिक में माना जाता है कि जो बिजनेसमैन है वो जर्नल बुक मेंटेन नहीं कर रहा है बल्कि सब्सिडी बुक मेंटेन कर रहा है। एग्जाम्पल के तौर पे <clears throat> अगर क्वेश्चन में दिया है कि एक्स से गुड्स परचेस किया, तो आप ये मानना कि वो परचेज बुक में उसको रिकॉर्ड किया होगा, ना कि जर्नल एंट्री उसने पास किया होगा। ये हो गया एजम्पशन नंबर वन। सेकंड नंबर, जब भी रेक्टिफिकेशन किया जाता है तो हमारा फोकस होना चाहिए अकाउंट में क्या हुआ, मतलब लेजर के जो अकाउंट्स है ना उसमें क्या प्रॉब्लम है। तो अगर हो सकता है कि कई बार क्या होता है सब्सिडी बुक में कुछ सही है लेकिन अकाउंट में गलती हो गई, तो हमारा फोकस इस टॉपिक में किसको होता है, लेजर के अकाउंट को सही करना। ये एग्जांपल देखिए, अगर दिया है कि गुड्स परचेस किया एक्स से एक हजार रुपए का, वो परचेज बुक में एंटर नहीं किया लेकिन वो एक्स के अकाउंट में करेक्टली पोस्ट हो गया। तो देखो भाई, कायदे से देखा जाए तो अगर परचेज बुक में एंटर नहीं किया मतलब परचेज की एंट्री नहीं बनी, तो देखा जाए तो ना तो परचेस अकाउंट डेबिट हुआ होगा ना एक्स क्रेडिट हुआ होगा, लेकिन लेजर में इसने पता नहीं क्या किया, इसने एक्स के अकाउंट के क्रेडिट में पोस्ट कर दिया। तो यहां पर हमारा फोकस होना चाहिए कि लेजर के अकाउंट को सही करना। तो एक्स का अकाउंट सही है ना, तो एक्स को कुछ मत करो, फिर केवल परचेस अकाउंट में गलती होगी, मतलब आपको परचेस अकाउंट को डेबिट करना पड़ेगा। तो ये हो गया सेकंड नंबर। तीसरी कसम क्या खानी है, अगर कोई भी क्वेश्चन में आपको वर्ड यूज करता है कि हमने इसको रॉन्गली एंटर किया, रॉन्गली रिकॉर्ड किया या ट्रांजैक्शन एंटर नहीं किया। अभी ऐसा लिखता नहीं कि ये जर्नल या सब्सिडी बुक जिसको हम बोलते हैं प्राइमरी बुक, कि प्राइमरी बुक में रिकॉर्ड नहीं हुआ या लेजर में रिकॉर्ड नहीं हुआ। तो हमेशा जब वर्ड आता है ना कि रिकॉर्ड नहीं हुआ, एंटर नहीं हुआ या ट्रांजैक्शन कोई रिकॉर्ड ही नहीं किया, गलत रिकॉर्ड किया, तो इसका मतलब होता है कि जर्नल बुक या सब्सिडी बुक में रिकॉर्ड नहीं हुआ, मतलब ये माना जाता है कि प्राइमरी बुक में ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड नहीं हुआ। ठीक है, जैसे दो एग्जांपल देखिए, अगर क्वेश्चन में बोला है कि हमने वाई को गुड्स बेचा एक हजार रुपए का और रॉन्गली रिकॉर्ड कर दिया सौ रुपए, तो रॉन्गली रिकॉर्ड कर दिया मतलब क्या माना जाएगा कि जो सेल बुक है ना उसमें हजार रुपए की जगह आपने सौ रुपए रिकॉर्ड कर दिया। तो आपको मालूम है अगर प्राइमरी बुक में अगर आपने गलत रिकॉर्ड कर दिया तो उसका दो इफेक्ट आएगा, क्योंकि जर्नल एंट्री को देखकर ही तो हम लेजर में पोस्टिंग करते हैं, तो यहां पर वाई का भी अकाउंट गलत हो जाएगा, सेल का भी अकाउंट गलत हो जाएगा। सेकंड एग्जांपल है, अगर क्वेश्चन में बोलता है कि अर्जुन को गुड्स बेचा, इसको रिकॉर्ड ही नहीं किया, तो ऐसा मत सोचना कि अर्जुन के अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं किया। रिकॉर्ड नहीं किया मतलब क्या होता है कि हमने इस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड ही नहीं किया, मतलब जर्नल एंट्री नहीं बनाई या सेल बुक में रिकॉर्ड नहीं किया। तो ये हो गया आपकी कसम नंबर तीन। अब ये बची है पांच कस्में और। चौथी कसम, अगर क्वेश्चन में ऐसा बोलता है कि पोस्टिंग करते समय गलती किया, तो यहां पर हमेशा ये अज्यूम करना कि हमारी जो सब्सिडी बुक है या जो जर्नल है वो बिल्कुल सही है, मतलब प्राइमरी बुक सही है, केवल लेजर में पोस्ट करने में मिस्टेक हुआ है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको दिया कि हमने एक्स से गुड्स परचेस किया and wrongly posted as one thousand, तो आप याद कीजिए परचेस किया मतलब अपन एज्यूम करते हैं कि परचेस बुक में एंट्री क्या होगा, सब्सिडी बुक में एंट्री क्या होगा। तो हमने यहाँ पे सब्सिडी बुक में ये मान लेंगे कि परचेस बुक में एंट्री हो गई, परचेज बुक से पोस्टिंग कहां पर होती है, एक्स के अकाउंट में, तो केवल एक्स का अकाउंट रहता है, क्योंकि परचेस बुक अगर सही है तो ये माना जाएगा कि परचेस अकाउंट भी अपना सही है, क्योंकि परचेस बुक का जो टोटल होता है वो परचेस अकाउंट के डेबिट में जाता है। तो ये एज्यूम कर लेना कि भैया परचेस बुक सही है मतलब परचेस अकाउंट सही है, तो गलती केवल एक्स के अकाउंट में है, क्योंकि परचेस बुक का जो इंडिविजुअल आइटम होता है ना वो रिलेवेंट क्रेडिटर के अकाउंट में पोस्ट होता है, तो यहां पे केवल माना जाएगा कि एक्स का अकाउंट में पोस्ट गलत हुआ है। पांचवी कसम, अगर कोई क्वेश्चन में बोलता है कि debited to, credited to, charge to, ये जो वर्ड यूज किए जाते हैं इसका मतलब क्या होता है? तो अगर वर्ड आता है डेबिटेड टू, इसका जैसे रॉन्गली डेबिटेड टू, तो इसका मतलब होता है कि ये उस अकाउंट, इस उस अकाउंट में पोस्टिंग की बात कर रहा है, मतलब पोस्टिंग उसने डेबिट में किया। या वर्ड आता है कि क्रेडिटेड टू, इसका मतलब पोस्टिंग उस अकाउंट के क्रेडिट में किया, मतलब ये दोनों वर्ड पोस्टिंग से रिलेटेड है। जैसे एग्जांपल देखिए, अगर क्वेश्चन में लिखा है कि राम से गुड्स परचेज किया दो सौ रुपए का, wrongly debited to his account, तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमने हमने राम से परचेज किया, तो wrongly debited to his account का मतलब क्या हुआ, उसके अकाउंट में हमने डेबिट में पोस्ट कर दिया, मतलब ये रिकॉर्ड सही है, ये ये परचेज बुक में रिकॉर्ड हो गया। अगेन ध्यान रखना, अगर परचेज बुक में रिकॉर्ड हो गया मतलब परचेस अकाउंट बिल्कुल सही है। तो गलती कहां पर हुई है, राम के अकाउंट के क्रेडिट में पोस्ट होना था, हमने पोस्ट कहां कर दिया, राम के डेबिट में, तो ये हमसे गलती हुई है, तो ये ध्यान रखिएगा। एग्जाम्पल टू, जैसे क्वेश्चन में ऐसा बोला है कि हमने फर्नीचर परचेस किया और wrongly charge to purchase account, तो ये जो वर्ड आता है ना चार्ज टू, तो इसमें भी एज्यूम करना पड़ता है कि फर्नीचर की जगह हमने परचेस अकाउंट में चार्ज कर दिया या परचेस अकाउंट में लिख दिया, तो उस केस में क्या करना पड़ेगा, फर्नीचर अकाउंट को डेबिट करना पड़ेगा और परचेस अकाउंट को क्रेडिट करना पड़ेगा। इसके बाद सिक्स नंबर की कसम, कई बार क्वेश्चन में बोलता है कि आ, कोई भी सब्सिडी बुक का नाम होगा और उसमें बोलेगा कि उसकी अंडर कास्टिंग हो गई या ओवर कास्टिंग हो गई, ठीक है, तो अंडर कास्टिंग ओवर कास्टिंग अगर होगी ऐसा लिखा ना, तो ध्यान रखना है एक ही अकाउंट अफेक्ट होगा। जैसे एग्जांपल देखिए, अगर क्वेश्चन में आपको बोला है कि जो बी आर बुक है वो पांच हजार रुपए से अंडर कास्ट हो गया, तो इसका मतलब क्या हुआ, जो बी आर बुक का जो टोटल होता है, बी आर बुक का जो टोटल है वो टोटल कम लग गया, तो ये आपके दिमाग में होना चाहिए कि बी आर बुक का जो टोटल होता है ना वो बी आर अकाउंट के डेबिट में जाना चाहिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, आपका बी आर बुक गलत है, तो इसका मतलब बी आर अकाउंट गलत होगा, बी आर अकाउंट में आपने अमाउंट कम लिखी होगी, तो अब आपको बी आर अकाउंट को डेबिट करना पड़ेगा। सातवीं कसम, आखिरी दो कसम, कभी क्वेश्चन में आप अगर अगर आपको क्वेश्चन में लिखा है कि जो गलती का पता वो ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले चला, तो उस केस में ध्यान रखना आप जब भी Rectification करोगे तो कभी भी सस्पेंस अकाउंट इन्वॉल्व नहीं होगा, कभी भी सस्पेंस अकाउंट इन्वॉल्व नहीं होगा। जो सस्पेंस अकाउंट वर्ड है ना वो सेकंड स्टेज और थर्ड स्टेज में आता है, तो वो मैं बाद में अगले वीडियो में बात करूंगा कि सेकंड स्टेज थर्ड स्टेज का मतलब क्या है।
और आठवां पॉइंट है, अगर क्वेश्चन साइलेंट है, अगर क्वेश्चन किसी पर्टिकुलर साइड के बारे में साइलेंट है, किसी पर्टिकुलर साइड का मतलब क्या हुआ, दो साइड होता है, एक होता है डेबिट साइड, एक होता है क्रेडिट साइड। मान लीजिए क्वेश्चन में डेबिट साइड के बारे में बात कर रहा है पर क्रेडिट साइड के बारे में साइलेंट है, तो आप भी साइलेंट हो जाओ, यू आल्सो रिमेन साइलेंट। क्या मतलब हुआ इसका? जैसे फॉर एग्जांपल अगर क्वेश्चन में लिखा है कि राम को दस हजार रुपए का पेमेंट किया, तो आप एंट्री सोचो क्या होगा, राम को डेबिट करना पड़ेगा, कैश को क्रेडिट करना पड़ेगा। अब क्वेश्चन में क्या लिखा है, wrongly debited to his account as thousand, हमने गलती से उसके अकाउंट को हजार रुपए से डेबिट कर दिया। तो देखो क्रेडिट जो कैश, डेबिट कौन सा अकाउंट है राम, तो यहां पे यह मानना पड़ेगा कि राम का अकाउंट में गलती है, जो दूसरा अकाउंट है कैश अकाउंट उसके बारे में क्रेडिट वाले अकाउंट के बारे में कोई बात नहीं कर रहा है, तो आप ये मानिएगा कि क्रेडिट का अकाउंट बिल्कुल सही है। तो ये आठ कस्मे को दिमाग में रखते हुए आपको रेक्टिफिकेशन के टॉपिक को सॉल्व करना है। ये पूरा एक मैं सीरीज लेकर आ रहा हूं और इस सीरीज में आ, मतलब ये जैसे कॉन्सेप्ट नंबर वन है वैसे कॉन्सेप्ट नंबर टू थ्री फोर जितने इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं वो आ, हम वीडियो के थ्रू रिवाइज करते रहेंगे। और एक बात बता दूं आपको, Rectification of errors करने के पहले आपके कुछ टॉपिक सॉलिड होने चाहिए, उसके बाद ये टॉपिक समझ आएगा। वो टॉपिक कौन कौन सा है, journal, ledger, trial balance, subsidy book, cash book. तो ये पांच चैप्टर होने के बाद ही आप इस चैप्टर को देखिएगा। और ये रिवीजन वीडियो है तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपने पहले से पढ़ के रखा होगा, तब ये आपके लिए हेल्पफुल होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है और आप चाहते हैं कि आपको बहुत फायदा मिल रहा है तो इसको जरूर से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि हमको भी मोटिवेशन मिले। और कमेंट करके बताइएगा जरूर से कि आपको और कौन से टॉपिक पे वीडियो आपको लगता है कि रिवीजन की वीडियो की जरूरत है, तो मैं जरूर सपोर्ट करूंगा। Thank you.